क्या आपकी स्किन भी लोकल ब्लीच और स्किन पॉलिश करवा कर ऐसी हो गई है? आज जो मैं रेमेडी शेयर करूंगी वो ना सिर्फ brightening और whitening देगा बल्कि आपकी हाइपर पिगमेंटेशन और डार्क स्पॉट को भी ख़त्म करेगा, वो भी परमानेंटली। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. Rice skin polish बनाने से पहले मैं यहाँ पे बना रही हूँ स्क्रब। अगर आपने स्क्रब नहीं यूज़ करना तो आप ना यूज़ करें, आप डायरेक्ट पॉलिश भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसके साथ अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे। चावलों में बेहतरीन एक्सफोलिएशन प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि ऑयल को कंट्रोल करती हैं और स्किन को स्मूथ करती हैं और साथ ही साथ brightening इफेक्ट भी देती हैं। One tablespoon rice powder, one tablespoon बेसन और मैंने इसमें ऐड की एक चम्मच ग्लिसरीन का और यहाँ पे मेरा बेहतरीन सा नेचुरल होममेड स्क्रब बनकर रेडी है। मुझे ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए थी तो मैंने इसमें एक चम्मच ग्लिसरीन का ऐड किया। अगर आपको थोड़ा इसे पतला बनाना है तो इसमें आप दो चम्मच ग्लिसरीन का ऐड कर लें। फिर आपने दो मिनट के लिए अपने फेस पे और नेक पे अप्लाई करके अच्छे तरीके से स्क्रब करना है। आप चाहे तो इसे फुल बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हैं। Now time to make rice skin polish. कोई भी रेमेडी बनाने से पहले इसके की Ingredients को जानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपको पता हो कि इसके क्या फ़ायदे हैं और ये चीज़ कैसे काम करती है। चावलों के आटे में एंटी इंफ्लामेटरी और antioxidant प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि प्रोटेक्ट करता है स्किन को aging से और ख़तरनाक यूवी रेज से बचाता है और साथ ही साथ प्रमोट करता है स्किन लाइटनिंग को। rice powder में ऐसी स्ट्रॉन्ग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि हाइपर पिगमेंटेशन पे बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती हैं और उनको ख़त्म करती हैं और साथ ही साथ स्किन के पीएच लेवल को बड़े अच्छे तरीके से बैलेंस रखती हैं। दूसरा ingredient the most wonderful ingredient for the skin. मुझे लगता है बेसन में तमाम वो प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि एक्चुअली स्किन के लिए बहुत ही अच्छी हैं। बेसन में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि पोर्स को मिनिमाइज करती हैं, एक्नी स्कार्स और डार्क स्पॉट्स को भी ख़त्म करती हैं। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ one tablespoon rice powder, one tablespoon बेसन। rice powder को आप घर भी बना सकते हैं, तरीका स्क्रीन पे है। अब इसमें ऐड करेंगे फ्यू ड्रॉप्स ऑफ lemon. अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो दो ऐड कर लें, मैंने यहाँ पे तीन ऐड किए थे। One tablespoon honey. honey में बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि स्किन को लाइटन करता है, ब्लेमिशिंग को ख़त्म करता है और स्किन के लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा नेचुरल टोनर का काम करता है। साथ ही साथ जो आपकी स्किन पे अगर हाइपर पिगमेंटेशन है या डार्क स्पॉट्स हैं उनको भी ये ख़त्म करने में बहुत ही अच्छा काम करेगा। ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही बेहतरीन है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगी कि ऑयली स्किन वाले भी लगाएँ क्योंकि इसमें कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि एक्सेस ऑयल को एक्सट्रैक्ट करती हैं। अगर आपने lemon juice ऐड नहीं करना तो इसकी जगह आप मिल्क भी ऐड कर सकती हैं, one tablespoon of milk. अब इसके अंदर एक और मेन इंग्रेडिएंट जाएगा जो कि बहुत ही ज़रूरी है, स्किन को हाइड्रेशन, मॉइस्चराइज और स्मूथ करता है और साथ ही बहुत ही ग्लोई इफेक्ट देता है, जो कि है rose water. में rose water इतना ऐड करना है कि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी हो जाए जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है। इस मास्क को आपने पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए अप्लाई करके रखना है। उसके बाद जब आपने इसे उतारना है, आप चाहें तो अपना फेस थोड़ा सा वेट करके इसकी मसाज अच्छे तरीके से अपने फेस, नेक और बाजू पे कर सकते हैं।
उसके बाद आप इसे टैप वाटर से वॉश कर दें and you will feel the clear results. जो बाज़ार की स्किन पॉलिश या ब्लीच होती है, आप उसे सिर्फ पंद्रह दिन के बाद लगाते हैं ताकि स्किन को प्रोटेक्शन मिल सके, ताकि उसके हार्मफुल रिजल्ट्स ना आए। लेकिन आप चाहें इस स्किन पॉलिश को वीक में दो दफ़ा भी अप्लाई कर सकती हैं। इस रेमेडी के रिजल्ट्स आप मेरे साथ शेयर भी कर सकती हैं ऑन इंस्टाग्राम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।